कि नमस्कार कैसे आप सभी वेलकमी ओल वन्स अगेन एक वार फिर से आप सभी का स्वागत है जैसा कि आप सभी को पता है बीएसी पार्ट फर्स्ट के लिए हमने यूनिट शेकिन सुड़ू की है जो कि हमारी स्टीरियो केमिस्ट्री ओफ और्गेनिक कंपाउंड ठीक है उसम आद मए ऊसमें देगा था यहानि कि प्रुकैक स्हों आपता का प्रदर्शन करेंगा तो बताया था कैयरल मोलेक्न है जिसमें derive सेंटर भी मौभिए और उसमें कोई इस समीटरी स्वागत मौभिएक सुमेट्रियो की कि संप्स्थित की ऊक्ष वह उपस्थित नहीं हो उससे फर्क नहीं पड़ता बाकि plane of symmetry याने समीती का तल और center of symmetry सम्मीती का कैंध्र molecule के अंदर उपस्थित नहीं होना चाहिए तो अगर ऐसा molecule है तो फिर वो molecule क्या कहलाएगा optically active कहलाएगा धुरूबन घुरनक यानि कि वो molecule PPL plane polarized light को clockwise और anti-clockwise rotate करेगा फिर हमने देखा था RS nomenclature करना DL nomenclature करना वो हमने देखा था carbohydrate chemistry और जो हमारे amino acids होते हैं वहाँ पर हम उनको D और L से nomenclature करते हैं उनका नामकरण करते हैं कि कौनसी D sugar है कौनसी L sugar है कौनसा D amino acid है कौनसा L amino acid है वो सीखा था उसके बाद हमने RS सीखा था wedge representation में RS सीखा फिशर में RS सीखा ठीक है अभी हम उसी JU ayr marrow City के संटर डोगार दो-दोई स्टिरियोजनिग 믹 तो आफ में 1310 riders सेंटर इसरेया पंदर क्या होता है मैं भावार बोल जहां ना काइरलसेंटर उसी को स्टिपाइली सेंटर क्या ते लेकिन स्टिर और सेंटर नहीं होते यानि कि chiral center और stereogenic center में थोड़ा सा difference है, लेकिन आपके लिए कोई difference नहीं है, आपके इस लेपस में इतना ही है, आगे आप कहो कि हमने गलक पढ़ा था, उसके लिए मैंने आपको बता दिया, कि आगे जाकर आप देखोगी कि stereogenic center थोड़ा सा different होता है, लेकिन यहापर जो आप कि ऐसा molecule, ऐसा center जिसकी वज़े से molecule क्यारत करता हो, प्रकासिक समाव्यपता को प्रदर्शित करता हो, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं, stereogenic center, ठीक है, आइए देखते हैं, चलते हैं आगे, RS करना सीख गए हैं, आज हम एक नए नोमेनिकलेचर सीखेंगे, जिसका नाम ह क्या है, क्या, सबसे पहले देख लेते हैं, त्रिविम जनिक केंद्र, जिस बोलते हैं, stereogenic center, क्या होता है, तुम लिख सकते हैं, क्या करता है, क्या करता है, प्रकासिक समाव यप्ता, प्रदर्शित करता है, क्या कहलाता है, stereogenic center कहलाता है, त्रिविम जनिक सेंटर से, यहाँ पर हमारा मतलब है काईरल सेंटर, यानि कि ऐसा कारबन परमाडू जो SP3 hybridizer और जिससे चारो अलग-अलग समू जुड़े हुए हूँ, जैसे फॉर एक्जामपल, यह ले लिए हमने, COH, OH, CS3, तो यह कारबन है, क्या है, यही क्यालाएगा, stereogenic center, क्योंकि SP3 hybridizer, चारो अलग-अलग गुरूप जुड़े हुए, जिसके वज़े से यह प्रकासिक समाविवता का गुण प्रदर्शित कर रहा है, यह optically active है, प्रकासिक समाविवता का गुण प्रदर्शित कर रहा है, तो इसी को बोलते हम, stereogenic center, और इसी को बोलते हम, वो क्या देखने वाले हैं? हम देखने वाले हैं कि 2, Tribune Genie, Kendra Yukta, केंदर Yukta, किरेल, क्या देखने वाले हैं? दो स्टेरियोजेनिक केंद्र युक्त किरेल अडूं की त्रिविम समावियपता त्रिविम समावियपता यानि ऐसा काईरल मॉलिक्यूल जिसमें एक से जादा स्टिरियोजेनिक सेंटर हों कितने हो दो दो इस्टेरियोजयनिक सेंटर हो तो उसकी त्रिविम समाव्यवता यानि कि उसकी स्टेरियो केमिस्ट्री कैसे होगी जैसे फॉर एक्जामपल हम यह ले ले लें तूसरी डााइ-हड्रोक्सील भूतेनोगे अनुल अर्म August में हमने क्या लिया है तूसरी डाइ-मिंविशन खायोगे व्यूतेनोगे पर एक O H ग्रूप लगाओगा यहां पर एक O H ग्रूप लगा ओगा बैलंसी पूरी करेंगे तो यहां हाइडरोजन होगा ठीक है और क्या है ब्युतेनोग ऐसी तो च री होगा और यह तरफ क्या होगा हमारे पास इस कारवन पर संकरण है SP3 इदर सी एस्ट्री ग्रूप है इदर हाइडरोजन ने इदर हाइड्रोक्सिल और इधर एक अलग ही ग्रूप है इसका मतलब यह वाला जो सेंटर है काहिरल सेंटर है sterogenic center है ठीक है ऐसे ही इस carbon पर यानि कि इस molecule के अंदर 2 sterogenic center मौझूद है तो हमें इसकी क्या देखनी है त्रिविम समावियता देखनी है कि अगर इसके अंदर 2 sterogenic center है तो इसके कितने त्रिविम समाविय भी वनेंगे जैननी इसके कितने आइसोमर वनेंगे ठीक है तो आइसोमर कैसे निकालते हैं इससे निकालते हैं formula है 2 to the power n to the power n से निकालेंगे जहाँ पर n क्या है n है no of no of stereogenic center जनए कि यहाँ पर n क्या है molecule्ट के अंदर कितने कितने गाइड़ल सेंटर या सम्मीत कारवन परमाड़ूं या स्टिविम जीनी सेंटर है तो हम यहाँ पर देग Сергie हैं तोम हम इह पर दिखे हैं कितने टीविभन जीनी सैंटर है यहाँ पर दो यह पर फेस्टा लाग जाीगा दो की पावर दो यानिकी आंसर डाइंगा चार यानि कि यहां पर टोटल कितने त्रिविम समावयब बनेंगे चार बनेंगे त्रिविम समावयब ठीक है तो यहां पर कितने त्रिविम समावयब बनेंगे चार बनेंगे कौन-कौन से होंगे वह चार समावयब देख लेते हैं ठीक है तो यहां पर त्रिविम समावयब क संख्या होगी चार अब वो कौन कौन से होंगे उनके बारे में देख लेते हैं तो यह मॉलीक्यूल है इस मॉलीक्यूल को पुर्दुवारदर रेखा है उस पर क्या उनेचे सबसे ज़्यादा कारवन पर माड़ू यानि कि यहां पर भी कारवन होगा कारवन होगा कारवन होगा और कारवन होगा और जो सबसे ज़्यादा ओक्सीक्रत समूल उसको कहां रखते हैं सबसे उपर तो कौन सा है जिसमें दूसरा क्या वनेगा एक समा आविर यह है चा outta न चाहिए न तो चार कॉन-कॉन से होंगे एक है दूसरा क्या होगा इसकी मिरारी मेज कि दूसरा मॉलिक्यूल क्या होगा इसकी दो है कि या बना देती सकू सी ओ सीड़ा हो एचज था चण हो रिए प्लार इसब्सक्राव ने लिख रहे तो अब क्या होगा की दूसरा इसकी मिरर में में यहां काँ पीछे की साइट और रहेगा अपनी जगह समावी एक समावे यह वने ग टो टल कितने वनने चाहिए चाह बनने चाहिएना तो यदर दो तो हमें दिख गए अब बाकी के, अभी तो मैंने दोनों OH ग्रूप को एक-एक साइड लगाया है, क्या कर सकती हूं, ऐसा भी तो हो सकता है, कि दोनों OH ग्रूप, अलग-अलग साइड लगे हूं, यानि कि एक OH इदर है, तो एक OH इदर, CH3, तीसरा बने गई ये, तीन समाविय भी हो गए, और čौता क्या होगा, छौता होगा इसकी मिरर इमेज, क्या होगी, COH इध eraser है, OH इध chunky तो OH लगा दिया, H लगा दिया, इधर क्या है, H है, तो ह है, इधर हो अच लगा दिया, इधर OH लगा दिया, इधर CH3, तो ये वन गए इसके चार समाव्यवी, कितने समाव्यवी वन गए इसके, चार समाव्यवी वन गए, यानि कि इसके त्रिविम समयाव्यता देखें तो इसमें टोटल चार समाव्यवी वनेंगे, अब देखते हैं कि इन चारों समाव्यवियों में आपस में क्या रिलेशन है, आपस में इनका क्या रिष्टा है, देखते हैं तो ये उपर वाला मिटा देती हूं मैं ठीक है, बात करते हैं पहले और दूसरे इन दोनों की बात करते हैं कि पहला और जो दूसरा समाव ये भी है इसमें क्या रिष्टा है, क्या रिलेशन है रिलेशन से मतलब है क्या है ये इनेंशियोमर है प्रतिविम्ब रूपी है या डाया स्टीरियो आईसोमर से है अप्रतिविम्ब रूपी है तो इनमें कौन सा रिलेशन है वो हमको चेक करना है तो देखते हैं पहले और दूसरे की बात करते हैं इन दोनों को देखते हैं पहल बिना गुमाई बस ऐसे ही उठाए और बिना गुमाई इसके उपर रख दिया तो क्या ये अध्यारोपित होगा नहीं होगा क्योंकि इसमें OH गुरूप इस साइड है जब मैं इसे इसके उपर रखूंगी तो OH इधर आएंगे और हाइड्रोजन इधर आएंगे यानि कि OH के स पहला और दूसरा आपस में क्या है आपस में क्या है आपस में है प्रतिविम्ब रूपी यानि इनेंशियो मर्स इन दोनों का आपस में रिलेशन क्या है पहले और दूसरा जो है इनका आपस में रिलेशन क्या है प्रतिविम्ब रूपी है ये दोनों आपस में इनेंशियो इसे ही तीसरा और चौथा इनमें किया रिलेशन है अगर आपके कोई पूछे कि तीसरे और चौथे में रिलेशन बताओकि यह क्या है तो क्यों देखें यह क्या तेय सबसले किया यह दो यहां पर मिर इमेज हो और वह भी कैसी नॉन सुपर इंपोजेवल मिरा इमेज हो यानि कि ऐसी मिरार इमेज ऐसे दरपन प्रतिबिंब हो जो एक दूसरे पर अध्यारोपित ना हो उनहें तो हम कहते हैं क्या इनेशियोमर्स इसका तो पहले और दूसरे में भी क्या relation है ये दोनों non super imposable mirror image है यानि कि ये दोनों क्या है inensiomer से लिख दिया तीसरा और चौथा में क्या relation है कि ये दोनों अपस में क्या है non super imposable mirror image है ठीक है भई देख लिया यानि कि यह क्या है इन एंशोमर्स हैं और अगर मैं कहूँ कि पहले और तीसरे में बताओ पहला और तीसरा यह है पहला और यह तीसरा इन दोनों में रिष्टा बताओ कि इन दोनों में रिष्टा क्या होगा तो अगर हम पहला देखें तो दोनो हाइड्रोक्सिल गुरूप एक साइड हैं है ना और इसमें देखें तो हाइड्रोक्सिल गुरूप क्या है अपोजिट साइड हैं तो क्या पहला और तीसरा एक दूसरे की मिररे मेज हैं क्या पहला और तीसरा एक दूसरे की मिररे मेज है नहीं है भई क्योंकि इसमें दोनों hydroxyl group एक side है और इसमें दोनों hydroxyl group opposite है तो इसका मतलब पहला और जो तीसरा है वो एक दूसरे की mirror image नहीं है यह दोनों एक दूसरे की mirror image नहीं है और जो एक दूसरे के प्रतिविंब रूपी नहीं होते यानि कि जो एक दूसरे के mirror image नहीं होते उन्हें ही तो हम कहते हैं डाया स्टीरियो आइसोमर्स यानि कि अप्रितिविंब रूपी तो पहला और तीसरा आपस में क्या है पहला और तीसरा आपस में क्या है आपस में है अप्रितिविंब पृतिविंब रूपी यानि कि डाया, स्तीरियो, आईसो मर्स है ऐसे ही दूसरा और चोथा देखें सेकेंड और फोर्थ में क्या रिलेशन है? सेकेंड और फोर्थ सेकेंड और फोर्थ भी क्या है? इसमें दोनों हाइडॉक्सिल ग्रूप एक साइड है जबकि इसमें hydroxyl group क्या है opposite है इसका मतलब यह दोनों भी एक दूसरे की mirror image नहीं होंगे क्यूकि इसमें OH group एक side हैं और इसमें OH group क्या है opposite इसका मतलब इन दोनों में भी आपस में relation क्या है डाया स्टीरियो आईसोमर्स अप्रितिविंब रूपी तो यह लेख सकते हैं आपस में क्या है अप्रितिविंब रूपी है यानि डाया स्टीरियो आईसोमर्स है तो इस तरह से अगर हमें काईरल सेंटर पता हो तो हम यह निकाल सकते हैं कितने समाब यह भी बनेंगे और यह ये बता सकते हैं कि उनके बीच में रिस्ता क्या होगा या आपस में इनसियूमर्ज होंगे या डाया स्टीरिव आ देखा तो यह मिरर इमेज नहीं है इसलिए यह क्या होगा डाया स्टीरियो आईसोमर्स ऐसी दूसरे और चौथे को देखा दूसरे और चौथे को देखा तो यह भी मिरर इमेज नहीं है तो इनको क्या क्या दिया डाया स्टीरियो आईसोमर्स ठीक है तो इस तरह से हम पैचा इन दोनों को देखा जाए तो एक जैसे हैं मिरर इमेज हैं तो इनके गुड़ भी क्या होंगे सारे बहुत ते गुड़ इनके क्या होंगे समान होंगे तो यहां पर हम मिटा दूंए इसको इतना नोट करो जल्दी से फिर मैं मिटाती हूं आगे चलते हैं कि अधिक है हिर्द सकते हं इस्जुड़ सकते हैं यह पर हम लिख सकते हैं आगी प्रतिविम्ब रूपी होते हैं यानि की इनन्यों मर्ष होते हैं उनके क्या गुण है गुण क्या प्रॉपर्टीज होती है ठीक है उनकी प्रॉपर्टीज को देखना है तो देखते हैं ठीक है क्या गुण होते हैं पहला गुण क्या है पहला गुण है कि जितने भी इनेंशियो मर्स होते हैं जो आपस में इनेंशियो मर्स है उनका जो आपस में क्या होंगे समान तो हम लिख सकते हैं पहला गून क्या है इनका कि इनके बहुत क्या होते हैं इनके बहुत की जैसे कि melting point, boiling point, अपवर्त नांक, यानि refractive index, अपवर्त नांक, ठीक है? और क्या? इनके melting point, boiling point, अपवर्त नांक और इनके जो होते हैं घनत्व, density. इनके घनत्व, ये सब क्या होते हैं? आधी गुण, आधी समान होते हैं. यानिकि इनकी physical properties, सब क्या होंगी? सेम होंगी. यानि दोनों का melting point सेम होगा, दोनों आईस उमर का boiling point सेम होगा, उनके अपवर्त नांग, घनत्व, सब ही क्या होंगे? समान होंगे. क्योंकि वो क्या हैं आपस में? इनेंचियो मर हैं. ठीक है? अगर इनकी विलेता की बात की जाए, तो इनकी विलेता भी क्या होगी? समान होगी. इनका अगर chemical reaction देखा जाए तो, तो समान अभिकर्मकों के साथ, क्या होगी? समान अभिक्रिया होगी. यानि कि अगर एक रूप react कर रहा है H2SO4 के साथ, तो दूसरा भी करेगा. यानि दूसरा भी same reaction देगा. जो एक फॉर्म, अगर दोनों फॉर्म इनेंसियो मरते हैं, जैसे पहला और दूसरा इनेंसियो मरते, तो जो पहला reaction देगा, chemical reaction देगा, वैसी ही same to same reaction कौन देगा? सेकेंड भी देगा. है ना? अगर तीसरी देखा जाए, चौथा देखा जाए, इनमें क्या समानता है? तो इनके जो IR spectrum देखेंगे, यानि इनके जो spectroscopic गुण होते हैं, वो भी क्या होते हैं? समान होते हैं. तो इनका क्या कह सकते हैं? इनका अवरक्त spectrum समान होता है. बले ही दोनों अलग अलग है, mirror image है, non-superimposable, लेकिन इनके अवरक्त spectrum भी क्या होंगे? समान होंगे. तो difference क्या है फिर? different क्या है फिर? सब कुछ तो समान है, तो difference क्यासे करेंगे हम दोनों में, कि ये isomer हैं. difference के वाल एक ही है, क्या? कि एक जो होगा, जैसे हमने बनाए थे ना भी, ये बनाए था COH, OH, OH, यहाँ पर था CS3, H, H. इसकी mirror image बनाई थी, COOH, इधर OH, H, OH, H, और यहाँ पर था CS3, ये समान होगा, इनकी physical properties समान होगी, इनकी chemical properties समान होगी, इनकी अवरक्त spectrum समान होगी, फिर difference कैसे करेंगे दोनों में, कैसे पता करेंगे, सब कुछ तो समान है, तो difference आता है, plane polarized light को गुमाने के angle में, यानि कि इन में से कोई एक समाव्य भी होगा, जो plus होगा, और एक समाव्य समाव्य भी होगा, जो minus होगा, plus का मतलब dextrorotatory, यानि कि एक समाव्य भी ऐसा होगा, जो PPL को क्या करेंगा, clockwise गुमाएगा, dextrorotatory या plus का मतलब क्या होता है, clockwise rotation, तो एक तो ऐसा होगा, जो PPL को clockwise गुमादेगा, और दूसरा क्या होगा, जो PPL को anticlockwise गुमादेगा, यानि क एक होता है इसन ही डिफरेंस है के लिफाल का इंगल तो दोनों में सी होगा माल जो यह फूलों प्लस 30ग तो यह फ्या होगा माईस में के सीम घूमाएगा 30 डिगरी बस साइन चेंज शोगा सोगा एक माइनस मतलब एंगल सेम रहेगा एक क्लॉक वाइज रोटेशन कराएगा जबकि दूसरा एंटी क्लॉक वाइज रोटेशन कराएगा केवल इतना डिफरेंस होता है बागि सारे गुण समान होते हैं इनेंशियो मर्स के ठीक है तो आगे चलते हैं ठीक है आगे देखते हैं आगे हम देखते हैं हमें क्या देखना था इरीथरो और थ्रियो अब हमें जो नामकरन करना है वो एक है इरीथरो थ्रियो डाया स्टीरियो आइसोमर्स तो हमें जो अब देखना है नेक्स्ट टोपिक जो है वो है Erythro End Thrio Diastereo Isomers हिंदी में भी Erythro & 3 और पृतिविम रूपी क्या हो जाएंगे ये Erythro & 3 और पृतिविम ग्या है Erythro विवाम थ्रियो प्रतिविंब समाव्यवी ठीक है जैसा कि यह ने पिछले एक्जांपल में देखा कि फस्ट और थर्ड में क्या रिलेशन था फस्ट और थर्ड में रिलेशन था कि दोनों आपस में क्या थे तो सैंटिस्टों ने क्या किया कि अगर हमारे पास अप्रितिविम्ब रूपी दे रखे हो में 2 जिनमें Sterogenic Center वी कितने हो 2 तो हम A7 में विभेद कैसे करेंगे तो यह जो इरिथ्रो और 3O नामकरन है का यूज किसमें होता है अप्रितिविम्ब रूपी ओमें पहचान करने के लिए यानि उनमें विभेद करने के लिए कि यह एक थ्रियो होगा होगा एक निस्यात युद्रो पारण। आफ रहे है के वालनस संटर कितने और नहीं चाहिए अगर इसारियोगैने कंट्र टो सफिर ख्लय करते हैं proud इरीथरो और थ्रियो किसके लिए यूज करते हैं जब अप रितिविंब रूपी हो और दोनों में कितने की स्टीरोजनिक सेंटर हो दो तो अगर हमारे पास ऐसे अप रितिविंब रूपी दे रखे हैं जिनमें दो स्टीरोजनिक सेंटर हैं तो उनमें बिभेद करने के हैं दो त्रिविम जीनी यानि कि स्टेरियोजैनिक सेंटर कितने होने चाहिए दो युक्त आ प्रति विंब रूपी समाव्यभियों समाव्यभियों में विभेद करने के लिए अप्रति विंब रूपी दिखतो रहा होगा ना छोटा तो नहीं है जादा आई टूंट सिंग सो छोटा है विभेद करने के लिए करने के लिए किस रसाइन अग्यों ने क्या किया क्या किया फिशर रिप्रेजेंटेशन कौनसी रिप्रेजेंटेशन यूज करेंगे हम फिशर रिप्रेजेंटेशन यहाँ पर जो रिप्रेजेंटेशन यूज होगी वह कौनसी होगी फिशर पर आधारित नामकरण की पद्धती दी तो इसका मतलब जब हम इरीथरो और थ्रियों में उनको क्लासिफाई करेंगे नामकरण करेंगे समावियवियों का इरीथरो और थ्रियों में तो हम जो रिप्रेजेंटेशन को यूज करेंगे वो कौनसी होगी फिशर रिप्रेजेंटेशन वैज नहीं यूज करने ही कौन सी करनी है मैं फिशर रिप्रेजेंटेशन का यूज करना है ठीक है और क्या होना चाहिए दो कंडिशन यानि कि stereogenic center दो होने चाहिए और उनमें relation होना चाहिए अप्रितिविम्ब रूपी का डाय स्टीरियो आइसोमर्स का तब हम उनको किसमें इरीथ्रो और थ्रियो में classify कर सकते हैं ठीक है और representation कौन सी लेनी है हमको Fischer representation लेनी है ठीक है तो देखते हैं कब इरीथ्रो कहेंगे और कब थ्रियो कहेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि Fischer प्रक्षेपण में यदि समान समूं यदि यहां पर्माडू श्रंकला एक और हों तो उने तो उने अरीथ्रो क्या और गरुप और या फिर सेम पर्माडू श्रंकला सेम साइड हो, यानि दोनों एक ही साइड हो, तो उनको हम क्या कहेंगे, इरीथरो त्रिविम समाव्य भी कहेंगे, इरीथरो त्रिविम समाव्य भी कहते हैं, इरीथरो में क्या होना चाहिए, जो सेम ग्रूप है, वो एक साइड होने चाहिए, या सेम चेन है, वो क्या होने च रक्षेपन में यदि समान समू या परमाडू श्रंकला कैसे हो विपरीत और हो तो उन्हें क्या कहते हैं तो उन्हें थ्रियो तो उनको क्या कहेंगे हम थ्रियो त्रियो त्रिविम समावे भी कहते हैं ठीक है यानि कि अगर same group same side हो तो erythro और अगर opposite side हो तो three example क्या लेते हैं example वही लेते हैं जो अभी-अभी हमने लिया था for example एक्जांपल जो हम लेके चलेंगे वह अभी जो हमने किया था एक्जांपल कौन से किया था टू-3 डाई- hydroxy butanoic acid इसी को लेकर चलते हैं टू-3 डाई- hydroxy butanoic acid है ना जस्ट अभी हमने एक्जांपल किया है तो उसने आपने देखी ते चार form बने थे कितने संवय विवनेथे इसके इसके कितने त्रिविम सम़ावी विव ठीक है एक दो तीसरा क्या था तीसरे में कहा थे अपोजिट साइड थे ओएच एच और ओएच और नीचे था CS3 और चौथा कौन सा था इसकी मिरा रिमेज ये तो तीसरा था चौथा क्या था CS3 ये चार बनेते इनी को लेकर बताएंगे कौन ही रीथर होंगे कौन थ्री हो तो यहाँ पर अगर हम देखें ओएच ग्रूप दोना सेम ग्रूप हैं और किधर हैं सेम साइड में तो वही तो का था हमने यदि समान समूँ एक ओर हों समान समूँ क्या हो एक ओर हो यह ढ़ी तो यहाँ तो क्या गरना और पहला और तीसरा पहला और थीसरा आपस में क्या हैस्टी यह संसे तो हम यहां पर इनेंसियो मर्स की बात नहीं कर रहे हैं डाया स्टी रिवाइस की बात कर रहे हैं यान कि पहले और तीसरे डूसरे और चौथे की बात कर रहे हैं कि इनमें क्या रिलेशन है तो यहां पर देखें समान समू क्या है एक साइड अगर इसमें भी देखें तो समान समूं क्या है एिक साइड तो यह दो नर्व ग्या है इनको हमक्या नाम दे सकते हैं इनको हम दे सकते हैं यimmie किया है यह in यह यह अरिथ रों है क्या है यह दोना जो है Aree 3-20 समा ना मैं तो रह Sikh ड़िखतो राएन दिश्य विख दोर होगा कि यह दोना क्या है ए Inhale रहें क्यों कि इन में समाल समूं क्या है एक ही और है तो इतर रित्रो समावी हो और यहां पर देखिए तो समान ग्रुप यह फ्यान एक एकवित ओह उच फ्याच यह ब्वी ओह छय फ्यां अपो falar टद ओह समाना अब नाम देते हैं उनका relation क्या है इनको काईएंगे थ्रियों त्रिविम समाव्यभी ठीक है और इरीथरो और थ्रियों आपस में क्या होते हैं डाया इस्टीरियो आईसोमर्स त्यूंकि दौनओ एक दूसरे की मेरा इमेज नहीं होते इरीथरों और थ्रियों आपस में क्या होते हैं इरीथ्रो और थ्रियो देख सकते हो इरीथ्रो में क्या होते हैं इरीथ्रो में तो समान गुरूप सेम साइड होते हैं जबकि थ्रियो में समान गुरूप क्या होते हैं अपोजिट तो एक में सेम साइड हैं एक में अपोजिट साइड हैं तो दोनों आपस में मि है इरीथ्रो फ़र्ड क्या है भट है 30 Εபलब तो यह दोनों आपस में कैसे अब nm ? बाइस किल्ध यह क्या है आपस में डाया इस्टीरियो आइसोमर्ण याonsin कि इरीथ्रो और यूओ आपस में क्या होते हैं अप्रीतिबिंब म éléments होते हैं इरीथ्रो और थ्रीयो आपस में क्या relation है दोनों का अप्रितिविंब रूपी होते हैं ऐसे ही second and fourth क्या है डाया स्टीरियो आइसोमर्स हैं यह क्या है यह है इरीथ्रो और यह क्या है यह है थ्रीयो इसका मतलब इरीथ्रो और थ्रीयो आपस में क्या होते हैं डाया-ए-स्टीरियो होते हैं तो इस तरह से जिन में दो त्रिविम जीनी केंद्र होते हैं और कि लिए प्रेसेंटेशन में हो तो उनको हम इरीथ्रों और थ्रियों बता सकते हैं अगर समान गुर्फ लिए तो अगर समान गुर्फ अपोजिट साइड होंगे तो 3-0 कहते हैं, जल्दी से नोट कीजिए, आगे चलते हैं फिर, कुछ एक्जाम्पल्स कर लेते हैं, उनको हम इरीथ्रो और 3-0 नामकरन देंगे, जल्दी ही ये यूनिट खत्म होने वाली है, कुछ लेक्चर्स और, तीन या चार लेक्चर्स और, फिर ये यूनिट, खत्म हो जाएगी, उसके बाद, पर्स्ट यूनिट शुरू करेंगे, इसकी, एक बार स्टीरो केमिस्टि क्लियर हो जाए, कुछ एक्जाम्पल्स कर लेते हैं, उनको हमिरी थ्रोर, थ्रियों में, नॉमें क्लेचर करेंगे, जैसे की, एक्जाम्पल है, 2-3-डाई-ब्रोमो-ब्यूटेनोइक ऐसेड, जैसा अभी हमने बनाये था, बिल्कुल वैसा ही, च, बस यहां पर क्या लगाओगा, बियार, क्या लगाओगा, बियार, सेकेंड और थर्ड पोजिशन पर क्या लगाना है, बस, ब्रोमो लगाना है, बाकी तो सब सेम ही है, तो यह क्या होगा, 2-3-डाई-ब्रोमो-ब्यूटेनोइक ऐसेड, तो फिशार क्यों सकता है कि 0.62 यह ब्र का ओँं आपोजिट शायड में हो एच T gjorde एक पॉसिबिलिटि है एक यह पॉसिबिलिंटि है जब दौन क्यांच सह सैम साइड होते तो क्या होती है इरेठ रो और क्या हो सकता है इसकी रिमेज मं सकती है बनसकती है बंसकती मिर ψ इमेज कि नहीं बन सकती बिलकुर बनेगी तो स्वारी अगर दर तो बियार दर तो बियार एच एच और यहां पर क्या है इरीथ्रो तो यह दोनों आपस में क्या है इरीथ्रो त्रिविम समावेवी ठीक है यह क्या है इरीथ्रो त्रिविम समावेवी और इन दोनों में क्या रिलेशन है यानि इसमें और इसमें और इसमें दोनों में कंपेरजन करें तो यह दोनों ही आपस में एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है चाहे पहला और तीसरे की कंपेरजन कर यह आपस में क्या रहेंगे, यह आपस में mirror image नहीं है, यानि क्या है, अप्रितिविम रूपी है, यह कैसा है, इसमें समान समू का है, opposite side है, इसकी mirror image भी बन सकती है, इसमान समू का है, opposite side पर है, इनको क्या बोलेंगे, इनको बोलेंगे, थ्रियो, त्रिविम, समावे भी, त्रियो, त्रिविम, समावे भी, और इन दोनों में आपस में relation क्या होगा, इरीथ्रो और थ्रियो, इन दोना का अगर comparison करें, तो क्या ये दोनो mirror image है, यहाँ पर दोनों क्या है, hydrogen, hydrogen same side है, जबकि यहाँ पर क्या है, hydrogen है, और एक BR है, इसका मतलब ये दोनों mirror image नहीं है, इसका मतलब ये क्या है, आपस में, अप्रितिविम रूपी है, ये दोनों आपस में क्या है, अप्रितिविम रूपी है, इसका मत एक और एक्जाम्पल ले लेते हैं, एक एक्जाम्पल है 2,3-dichloropentene, 2,3-dichloropentene, फिशर में लिख लेते हैं इसे, चलो भई, फिशर में लिख लेते हैं, 2,3-dichloropentene, तो दोनो क्लोरिन, क्लोरिन, सेम साइड हो सकते हैं, तो इसको बोलेंगे क्या, इरीथ्रो, और दोनो क्लोरिन, क्लोरिन क्लोरिन क्या हो सकते हैं, एक अपोजिट साइड भी हो सकते हैं, जब सेम साइड होंगे, तो बोलेंगे इरीथ्रो, और अपोजिट होंगे तो इसी को क्या बोलेंगे हम थ्रियो बोलेंगे तो इस तरह से हम इरीथरो और थ्रियो बाट दिर्यो में या क्या कहते है सॉरी इस प्रकार से हम अप्रितिविंब रूपियों में क्या करते हैं विभेद करते हैं किसके द्वारा इरीथरो और थ्रियो नामकरण दे कर कि हमने उनने बताया की इरिथो और फ्रियो आपस में होते हैं अपस में होते हैं और पृति भीन गरोपि आया स्टीर आइसोमर्स तो इस तरह से हम उन में बिवयद कर सकते हैं अपधि प्रृतिभीम रूपियों क लिए तो नोट कर लिया होगा आप लोगों ने ठीक है अगले लेκचार में हम देखेंगे अगले लेक्चेर में हम देखेंगे कि अगर मीजो याद है ना पढ़ा आशण को मीजो क्या होता है तो मीजो में रैसेमिक मिश्रन क्या होता है?